हेलो नमस्कार, मैं सतपाल पांचाल आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं digital computer institute. आज की इस टॉपिक में हम आपको Reference tab के बारे में बताएंगे। ये माइक्रोसॉफ्ट Word 2019 की सीरीज चली हुई है, जो कि ये वीडियो पार्ट नंबर सिक्स है और इस वीडियो में आपको जो साइड में सभी ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इन सभी ऑप्शन को अच्छे से क्लियर कराएंगे। और इससे पहले की वीडियो में हमने file, home, insert, design, layout tab के बारे में बताया हुआ है। यदि आपने इनके बारे में कोई जानकारी लेनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का। और यदि आपने फ्यूचर की कोई वीडियो देखनी है, जैसे मेलिंग या रिव्यू, व्यू, इनसे संबंधित अगर आपने कोई वीडियो देखनी है तो उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज इस वीडियो में बात करेंगे हम Reference tab के बारे में। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको एक पेज ओपन करना है, कोई भी आप पेज ओपन कर लेना और खाली कर देते हैं हम पहले इसको। ये हमारे सामने एक पेज खुला हुआ है और हम Reference tab पे क्लिक करेंगे। और Reference tab पे जैसे आप क्लिक करते हो तो आपके सामने जो है मैनी मैनी ऑप्शन होते हैं, जैसे कि table of content, footer, smart lookup, citation and bibliography, caption, index, table and authority. इन सभी ऑप्शन के बारे में, इन सभी ग्रुप्स के बारे में आपको एक एक ऑप्शन क्लियर कराया जाएगा। सबसे पहले हमारे पास है टेबल एंड कंटेंट। इसमें क्या होता है, देखो कभी जब भी आपको रेफरेंस का यूज़ करना पड़ जाता है, पहले तो मैं रेफरेंस का मतलब बता देता हूँ। यदि आपका कोई डॉक्यूमेंट आपने पर्टिकुलरली बनाया हुआ है, जैसे बुक्स बनाई हुई है, उसमें अलग अलग टॉपिक हैं, उन या कोई आपका लेंथी डॉक्यूमेंट है जिसमें अलग अलग टॉपिक दिए गए होते हैं, अलग अलग लेसन नंबर हैं या कोई पॉइंट हैं, उनको आपने अलग अलग दिखाना है, उनका कंटेंट आपने एक तरह से इंडेक्स तैयार करना है, उसमें फिगर नंबर इंसर्ट करने हैं। यानी आपका जब लेंथी डॉक्यूमेंट कंप्लीट जब बन जाता है, उसके हेडिंग सब हेडिंग जो भी आपने दे रखे होते हैं उनको आपने टाइटल देना है या लेसन में कन्वर्ट करना है या उसका आपने इंडेक्स क्रिएट करना है, तो ये ऑप्शन रेफरेंस उसी के लिए किया जाता है यूज। तो सबसे पहले तो आपको एक कोई डॉक्यूमेंट लिखना पड़ेगा, जो कि मैं अभी आपको लिख के दिखा देता हूँ। सॉरी, सबसे पहले तो आपको एक डॉक्यूमेंट लिखना पड़ेगा, जो कि मैं वीडियो पॉज करके लिख देता हूँ। ये हमने एक डॉक्यूमेंट लिख लिया है और अब आपने इसमें बस पॉइंट देने हैं, हेडिंग देनी है। सपोज कर लो, सपोज मान लो कि ये वाला जो पॉइंट हमारा कंप्यूटर का है, कंप्यूटर, ठीक है। और अभी आप देखते जाओ, आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। ये वाला जो हमारा आ, हार्डवेयर। और ये अलग अलग पेज पे भी हो सकता है, हम अलग अलग पेज पे ले जाते हैं तभी आपको ठीक से समझ में आ पाएगा। या अलग पेज पे हम ले गए इसको, या चलो एक टॉपिक दो पेज पे हो सकते हैं, सॉरी दो टॉपिक एक पेज पे हो सकते हैं। अगला टॉपिक मान लेते हैं कि ये वाला हमारे पास है सॉफ्टवेयर का। नेक्स्ट है मान लो हमारे पास लैपटॉप। आपका देखो टॉपिक कुछ भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं जो मैं मान रहा हूँ आपके वही होंगे। आपके टॉपिक जो है वो आप देख लेना किस हिसाब से आपने रखने, क्या आपने पॉइंट देना क्या पॉइंट नहीं देना है। और कीबोर्ड या कुछ और भी हो सकता है। तो आपने ये चार पांच टॉपिक जो ले लिए। अब टॉपिक लेने से कुछ नहीं बनता, इस टॉपिक को आपको हेडिंग में कन्वर्ट करना पड़ेगा। सबसे पहले आपने टॉपिक जो भी ले रखे हैं उसको आपने हेडिंग में कन्वर्ट करना होता है। यदि आपने हेडिंग में कन्वर्ट नहीं किया है तो आप रेफरेंस का कोई भी ऑप्शन आप नहीं चला पाओगे। तो सबसे पहले आपको तो ये पता होना चाहिए कि कोई भी आप टॉपिक जब आप लोगे तो उसको आप एच वन एच टू जिसमें भी आपने कन्वर्ट करना आप कन्वर्ट कर सकते हो। फिलहाल हम एच वन में क्लिक कर देते हैं। इसको आपने यहाँ पर फॉर्मेटिंग देनी है दो, नहीं देनी है मत दो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन आपने हर एक टॉपिक को हेडिंग जरूर देनी है, ये अनिवार्य है, ये ज़रूरी है, तभी आपका ये reference tab के सभी ऑप्शन चल पाएंगे ठीक से। तो हमने ऐसे हेडिंग दे ली है और हेडिंग दे ली। अब मैं आपको बता देता हूँ, मान लेते हैं हमारे पास ये कंप्यूटर एक लेसन एक टॉपिक है जिसके बारे में हमने ये लिख रखा है कि कंप्यूटर ये चीज़ होती है। ये एक पेज का, दो पेज का, दस पेज का हो सकता है। ठीक उसी प्रकार हमारे पास हार्डवेयर का एक टॉपिक है और ये सॉफ्टवेयर का एक टॉपिक है, लैपटॉप का एक टॉपिक है और कीबोर्ड का एक टॉपिक है। तो हमने टॉपिक जो है अपने बना लिया। अब Reference tab पे आते हैं। अब Reference tab में सबसे पहला ऑप्शन है टेबल एंड कंटेंट। अब इस ऑप्शन का क्या यूज़ है? इस ऑप्शन का ये यूज़ है, यदि आपने अपने डॉक्यूमेंट के पहले इंडेक्स बनाना है, जैसे होता नहीं हमारी बुक्स के पहले इंडेक्स होता है जिसमें लिखा होता है कि पहला टॉपिक किस पेज पे है, दूसरा टॉपिक किस पेज पे है, ठीक ऐसा ही आपने जो भी अपने 10-20 पेज का, 50 पेज का, 100 पेज का कोई भी डॉक्यूमेंट बनाया है, उससे पहले आप उसका टेबल ऑफ कंटेंट दिखाना चाहते हो, इंडेक्स टेबल दिखाना चाहते हो, तो उसके लिए आप टेबल एंड कंटेंट का यूज़ करोगे। कैसे? आ, आपका आप किसी भी पेज पे आप इसको इंसर्ट कर सकते हो, ज़रूरी नहीं आप लास्ट पेज पे ही लोगे, पहले पेज पे भी ले सकते हो, जहाँ मर्जी आपको ठीक लगता है। मुझे यहाँ लेना है तो जहाँ भी आपने लेना है वहाँ पर क्लिक करके कर्सर वहाँ पर होना चाहिए। टेबल एंड कंटेंट पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। तो दोनों ऑप्शन में से आप किसी पे भी क्लिक कर सकते हो, या दोनों तीनों ऑप्शन जो भी आए सब में सेम आएगा, कोई ऐसा नहीं इसमें कंटेंट लिखा आएगा, इसमें टेबल लिखा आएगा, इसमें आपका मैनुअली टेबल लिखा आएगा। तो जैसे हमने कंटेंट पे क्लिक किया तो जैसे हमने कंटेंट पे क्लिक कर दिया तो क्या आ रहा है आपके सामने, यहाँ पर कंटेंट लिखा रहा है और ये बता रहा है जो कंप्यूटर जो लेसन आपका वो पेज नंबर वन पे है, हार्डवेयर का पेज नंबर वन पे है, सॉफ्टवेयर का टू पे है, लैपटॉप का इस पे है, कीबोर्ड का इस पे। तो ये आपका बता देगा कि आपका कौन सा टॉपिक, कौन सा लेसन किस पेज पे है, टेबल ऑफ कंटेंट बनाने से। बड़ा ही आसान ऑप्शन है, एक बार आप चलाओगे आपसे भी ज़रूर आएगा। और उसके बाद है आपका आ, अपडेट टेबल। अपडेट टेबल में क्या होता है, ठीक होता तो ऐड टेक्स्ट भी है, लेकिन ऐड टेक्स्ट रहने दो अभी। अपडेट टेबल, अपडेट टेबल में क्या आता है, यदि आप यहाँ पर किसी का नाम चेंज कर देते हो, जैसे आपने यहाँ पर लैपटॉप था और यहाँ पर आपने नोटबुक कर दिया इसको, नोटबुक, ठीक है, जो भी आपने रखना है नाम आप रख लेना। अब लैपटॉप की जगह आपने नोटबुक रखा था तो यहाँ तो अभी भी लैपटॉप है, ठीक है। तो इसके लिए अब आप क्या करोगे, आप ये सोच रहे हो कि दोबारा टेबल ऑफ कंटेंट में जाएंगे, दोबारा से हम टेबल क्रिएट कर लेंगे। आप कर सकते हो ये भी, लेकिन इसके लिए आपको ये वाला डिलीट करना पड़ेगा। लेकिन आपके पास एक अपडेट का ऑलरेडी एक ऑप्शन दिया गया है टेबल ऑफ कंटेंट में। इसमें ये होता है यदि आप इन फ्यूचर कोई भी अपना टॉपिक चेंज करते हो तो आपके कंटेंट जो आपने क्रिएट कर रखा है, इंडेक्स जो आपने क्रिएट कर रखा है, वो अपने आप ही अपडेट हो जाएगा। बस आपने टेबल जो अपडेट टेबल पे एक बार क्लिक करना, बस वन टाइम क्लिक करना और यहाँ पर आपका नोटबुक हो जाएगा। तो ये था हमारा टेबल ऑफ कंटेंट। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट हमारे पास फुट नोट, एंड नोट कुछ ऐसा। पहले तो आपको पता होना चाहिए ये फुट नोट और एंड नोट होता क्या है। देखो फुट नोट, फुट मतलब पाँव, नीचे दिया गया नोट, और एंड नोट वो होता है जो लास्ट में दिया जाता है। अब आपके पास ये एक पेज है और इस पेज के लास्ट में आपने कोई नोट डालना है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर एक कंप्यूटर है, कंप्यूटर को एक्सप्लेन करना है आपने कि कंप्यूटर क्या होता है क्या नहीं होता है। तो यहाँ पर आपने कर्सर रखना है और इंसर्ट फुट नोट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो कंप्यूटर का जो नोट्स है वो नीचे बताया जाएगा कि कंप्यूटर जो है एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। जो भी आपको लगता है आपने दिखाना वो आपने दिखा दिया, ठीक है। यहाँ पर कंप्यूटर को आपने देखो यहाँ पर वन आ जाएगा और इसका नोट जो है यहाँ पर आपने दे दिया है, ठीक है। मान लो आपने हार्डवेयर को भी देना है तो इसको भी आप फुट नोट पे क्लिक करो तो यहाँ पर टू आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपने जो देना है हार्डवेयर ये चीज़ होती है ये आप दे सकते हो, ठीक है। इसके अलावा कोई और टॉपिक आपके पास आप वो भी दे सकते हो। फिलहाल आपने दो दे दिए, अब नेक्स्ट पे देख लेते हैं। लेकिन आप देख पा रहे हो कि ये दोनों जो आपने नोट्स डाले हैं ये इसी पेज पे आए हैं, अगले पेज पे क्यों नहीं आए? क्योंकि ये जो नोट्स हैं ये इस पेज के टॉपिक के अकॉर्डिंग है, ये अगले पेज के टॉपिक के अकॉर्डिंग नहीं है, इसलिए इसने यहाँ पर दिखाया इसको। हम मान लेते हैं सॉफ्टवेयर को आपने एक्सप्लेन करना है, नोट डालना है इसका, तो सॉफ्टवेयर पे आप क्लिक करोगे और इंसर्ट नोट पे आपने क्लिक करना है तो यहाँ पर इसका नोट आ जाएगा और यहाँ पर आप जो मर्जी आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो। लेकिन यहाँ पर आप देख पा रहे हो तो नोट थ्री आ रहा है, नोट वन क्यों नहीं आया? क्योंकि ऑलरेडी दो नोट आप दे चुके हैं, ये नोट नंबर थ्री है, तो तीसरा नोट है आपका ये। नेक्स्ट है नोटबुक का यदि आपने देना है तो आप दे सकते हो, ऐसे वन बाय वन दे लेना, ऐसे तो मुझे टाइम लग जाएगा अगर मैं आपको एक एक पेज पे दिखा देता हूँ, तो ऐसे आप हर एक पेज पे दे सकते हो। तो ये था आपका फुट नोट। अब समझ लेते हैं एंड नोट क्या होता है। अभी एंड नोट क्या होता है, यदि आपने कंप्यूटर को या किसी भी चीज़ को इनका नोट्स जो है अब आपने एंड नोट देना है, या जो भी ये पूरा आपने डॉक्यूमेंट बनाया है किसके ऊपर है, किसके रिगार्डिंग है, आपने कुछ ऐसा नोट डालना है तो उसे हम एंड नोट बोलते हैं, जो कि पेज के सॉरी बुक के जो जो भी आपका जो नोट्स हैं उनके आखिरी पेज पे दिया जाता है। ये पहले पेज पे नहीं आएगा, ये आखिरी पेज पे आएगा, ना ही किसी बीच वाले पेज पे आएगा आपका। तो इसके लिए करेंगे क्या, आप क्लिक जहां मर्जी रखो, जैसे आपने कंप्यूटर पे क्लिक किया और आपने इंसर्ट एंड नोट पे क्लिक कर देना। इंसर्ट एंड नोट पे क्लिक करोगे तो अपने आप ही लास्ट पेज पे चला जाएगा और वो आखिरी में, बिल्कुल मैंने कुछ नहीं किया, मैंने बस यहाँ पर कंप्यूटर पे क्लिक किया था। एक बार मैं दिखा भी दूँ आपको, यहाँ पर देखो कंप्यूटर पे, और देखो जो पहले वाला वन है ये तो हमारा फुट नोट, और जो दूसरे वाला वन है जो आपको छोटा सा दिखाई दे रहा है ये है एंड नोट। भाई कंप्यूटर को हमने एक नोट दिया गया है जो कि एंड में दिखाया गया है, ये ये दर्शाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब आते हैं हम, तो यहाँ पर अब हम दिखा सकते हैं कि हमारा जो एंड नोट है ये था, ये था, जो भी आपने दिखाना है आप दिखा सकते हो। देखो फुट नोट और एंड नोट डिफरेंस है, ठीक है, कभी आप सोचो सेम होता है। अब जैसे यही लगा लो, आ, वीडियो को आपने दिखाना है कि वीडियो को आपने एंड नोट में दिखाना है, तो आपने इंसर्ट एंड नोट पे क्लिक कर देना, तो यहाँ पर आप जो मर्जी दिखाओ आप दिखा सकते हो। ये आपका देखो टू आ गया यहाँ पर, एक और दे लेते हैं, और देखो वीडियो को यहाँ पर दे रखा है, जो कि यहाँ पर एक साइन आ जाता है जो कि ये बताता है वीडियो को एक्सप्लेन किया गया है एंड नोट में, जो कि आपका लास्ट में है, जो कि टॉपिक टू है। एक चीज एक और ले लेके दिखा देता हूँ। जैसे रीडिंग को आपने दिखाना है, एंड नोट पे क्लिक करो तो रीडिंग को आप यहाँ पर दिखा सकते हो। अब मैं थोड़ा आपको जूम करके दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो ये आपके एंड नोट है, अगर आप देख पा रहे हो वन टू थ्री, ठीक है। और ऐसे ही अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हो कहाँ का हमने कौन कौन से एंड नोट दे रखे हैं तो वो हमें पता लग जाएगा। देखो यहाँ पर रीडिंग को आपने यहाँ पर आ, नोट दिया था एंड नोट, जो कि यहाँ पर देखो छोटा छोटा थ्री लिखा हुआ है रोमन में, ये बता रहा है, ये ये साइन ये बताता है कि हमने इसको एंड नोट दे रखा है, जो कि पेज के लास्ट में आपको पता लग जाएगा, सॉरी डॉक्यूमेंट के लास्ट में आपको पता लग जाएगा। या आप यहाँ पर कर्सर जब आप लेके आओगे तो हल्का सा यहाँ प्रीव्यू भी नज़र आता है आपको, जिससे आपको पता लग जाता है कि इस वर्ड को, इस टेक्स्ट को कोई ना कोई एंड नोट दिया गया है या फुट नोट दिया गया है। ऐसे आपने यहाँ पर वीडियो का एंड नोट दिया था, जिसका यहाँ पर रेस जो एक सिंबल टू आ रहा है रोमन में, और जैसे आप इस पर क्लिक कर्सर लेके आओगे तो हल्का सा प्रीव्यू भी नज़र आता है।
ऐसे आपने यहाँ पर कंप्यूटर पे भी दिया था, लेकिन कंप्यूटर पे आपने देखो दो दे रखे हैं, एक एंड नोट और एक फुट नोट, दोनों दे रखे हैं आपने। तो इसलिए जो पहले वाला जो अल्फ़ाबेटिक में लिखा हुआ है, यहाँ पर सॉरी न्यूमेरिक में लिखा हुआ वन, ये तो है एंड नोट, और जो रोमन में लिखा हुआ वन, ये है आपका फुट नोट, ठीक है। तो आप ऐसे अपने डॉक्यूमेंट को एंड नोट और फुट नोट दे सकते हो। तो ये थे हमारे नोट थे। अब आगे देख लेते हैं आगे क्या है हमारे पास इसी के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट फुट नोट और एंड नोट। अब ये क्या होता है, मान लेते हैं कि आप यहाँ पर हो, ठीक है, सॉरी यहाँ पर हो आप, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फुट नोट दे रखा है इसको जो कि टू है, और अब आपने जाना है कि नेक्स्ट फुट नोट कहाँ दे रखा है आपने, तो नेक्स्ट फुट नोट पे क्लिक करोगे, सॉरी सॉरी पहले हम फुट नोट पे चले जाते हैं, ऐसे ये सर्च नहीं कर रहा इसको। तो यहाँ पर हो आप, क्लिक नहीं हो रहा, हमने कुछ ना कोई सिलेक्शन दे रखी है कहीं ना कहीं। दोबारा देखते हैं, आप किसी भी नोट पे आपने क्लिक कर रखा है, ठीक है, जैसे यहाँ पर हमने हार्डवेयर को नोट टू दिया हुआ है। अब नेक्स्ट कहाँ दे रखा हमने, तो नेक्स्ट फुट नोट पे जैसे आप क्लिक करोगे तो ये आपको अपने आप उस पर लेके जाएगा। तो यहाँ पर ये बता रहा कि नेक्स्ट हमने सॉफ्टवेयर को दिया है जिसका थ्री दिया है। इससे आगे अगर दे रखा है तो नेक्स्ट पे क्लिक करो तो ये नेक्स्ट पे लेके जाएगा। इससे आगे अगर आपने दे रखा है नेक्स्ट पे क्लिक करो तो आगे नहीं दे रखा तो ये यानी आपको आगे लेके नहीं जाएगा। तो प्रीवियस पे क्लिक करेंगे तो प्रीवियस आपको ये पीछे दिखाता रहेगा कि कहाँ कहाँ हमने जो है फुट नोट दे रखा है। ये तो फुट नोट को आपको सर्च करके दिखा रहा था। ऐसे अब आपने एंड नोट को दे, देखना है तो एंड नोट मान लेते हैं कि एंड नोट हमने कहाँ दिया था, यहाँ पर वीडियो को दिया था। अब नेक्स्ट एंड नोट कहाँ दे रखा है, तो नेक्स्ट एंड नोट पे क्लिक करोगे तो नेक्स्ट एंड नोट हमने दिया था राइडिंग को, और इससे आगे आपने दे रखा है, इससे आगे हमने नहीं दिया तो इससे आगे नहीं दिखाएगा। प्रीवियस पे क्लिक करेंगे तो ये पीछे लेके जाएगा, वीडियो पे ले गया, इससे और पीछे करेंगे तो ये यहाँ पर लेके जाएगा। यानी यदि आपका डॉक्यूमेंट कुछ ज़्यादा ही लंबा है और आपकी जो बुक्स है वो कुछ ज़्यादा ही बड़े, ज़्यादा पेज की है और आपको परेशानी आ रही है ढूंढने में कि एंड नोट कहाँ दे रखा है, फुट नोट कहाँ कहाँ दे रखा है और किस किस को क्या क्या दे रखा है, तो आप यहाँ से आगे पीछे जाके इसको आप आराम से फाइंड कर सकते हो। नेक्स्ट है foot note, sorry sorry next है सो नोट। अब ये सो नोट क्या होता है, यदि आप कहीं किसी ऐसी जगह पर हो, जैसे यहाँ पर लगा लो, कोई खाली जगह है नहीं हमारे पास, ये है, यदि हम ऐसी जगह पर हैं जहां पर ना तो कोई फुट नोट है ना ही कोई एंड नोट है, और आप देखना चाहते हो कि मुझे तो अपने फुट नोट और एंड नोट पे जाना है, तो यहाँ पर देखो आप जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो दो ऑप्शन आएंगे, व्यू फुट नोट और व्यू एंड नोट। यदि आप व्यू फुट नोट पे क्लिक करोगे और ओके करोगे तो आपका कर्सर जो है फुट नोट पे ले जाएगा आपको। देखो ध्यान से, दोबारा फिर देखो, आपने कहीं भी क्लिक कर रखा है और आप जाना चाहते हो एंड नोट पे, ठीक है, तो व्यू एंड नोट पे क्लिक करो तो ये एंड नोट पे ले जाएगा आपको, ठीक है।
तो ये है आपका एंड नोट देखने के लिए, यदि आपको नहीं मिल रहा कि मेरे एंड नोट कहाँ है, फुट नोट कहाँ है, तो आप व्यू शो नोट शो नोट पे क्लिक करके आप एंड नोट और फुट नोट जो है फाइंड कर सकते हो। उसके बाद आप आगे पीछे करके इसको आप सभी चेक कर सकते हो कि कहाँ कहाँ हमने फुट नोट और एंड नोट दिए गए हैं। नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं जो कि रिसर्च। रिसर्च में क्या होता है आपका, रिसर्च में एक ऑप्शन दिया गया Smart Lookup. ये आपके ओल्ड वर्जन में नहीं है, ये इसी के अंदर है और ये तभी चलेगा आपका जब आपका कंप्यूटर में इंटरनेट फैसिलिटी होगी, इंटरनेट से कनेक्ट होगा। ये क्या होता है, ये एक सर्च करता है किसी भी वर्ड को कि कोई वर्ड आपको नहीं समझ में आ रहा, उसके रिगार्डिंग आपने कोई सर्च करना है तो आप ना सिंपल आपने उसको सिलेक्ट करना है। जैसे टू मेक your document पे आपने क्लिक किया और सर्च पे क्लिक कर दिया, आपने इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको कुछ प्रोसेसिंग होगी और यहाँ पर उसके रिगार्डिंग आपके नेट के ऊपर जो भी फैसिलिटी होगी आपको यहाँ पर वो दिखा देगा कि ये चीज़ क्या है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, मैं कर नहीं रहा हूँ, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको ये एक ब्राउज़र में खोल देगा, आपको इंटरनेट में वहाँ पर आपको शो कराएगा कि ये ऑप्शन जो आपने सर्च किया है ये किसके रिगार्डिंग है, क्या चीज़ है। सपोज करो हमने हेडर फुटर को जानना है, ये हेडर फुटर होता क्या है, ठीक है। तो आपने हेडर फुटर को सिलेक्ट किया और सर्च पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पर ये बता देगा कि हेडर फुटर होता क्या है। यहाँ पर दिया गया पेज का फुटर होता है, पेज का हेडर होता है, ये बता रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सक, देख सकते हो हेडर फुटर, और जो कि ऑफिस, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में यूज किया जाता है कुछ ऐसा, ठीक है। यानी टॉप में दिया जाने वाला हेडर फुट और बॉटम में दिया जाने वाला फुटर। तो आपने कोई भी अपना वर्ड आपने फाइंड करना है, जैसे आप कंप्यूटर को आपने फाइंड करना है, कंप्यूटर को सर्च किया और यहाँ पर सॉरी सेलेक्ट किया और सर्च पे क्लिक कर दिया, तो कंप्यूटर के रिगार्डिंग ये सारी जानकारी आपको दे देगा कि कंप्यूटर है क्या, दिखा रहा है कंप्यूटर यानी इलेक्ट्रॉनिक मशीन, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये कंप्यूटर की सारी जानकारी दे देगा कि कंप्यूटर होता क्या है, या जो वो वर्ड जो आपने सेलेक्ट किया है या वो वर्ड जो आप सर्च करना चाहते हो, ठीक है, डायरेक्टली आप यानी यहाँ पर सर्च कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास citation and bibliography. Citation and bibliography क्या होता है, देखो ये ऑप्शन तब यूज किया जाता है जब आपकी आ, कोई एक पब्लिशर कंपनी है और आपकी कंपनी में अलग अलग ऑथर जो है वो काम करते हैं और आपकी या एक कंप्यूटर पे अलग अलग ऑथर जो है वो वर्क कर रहे हैं या एक बुक के अंदर अलग अलग ऑथर ने वर्क किया हुआ है, तो उसको दिखाने के लिए सपोज करो कि ये कंप्यूटर का इतने वाला टॉपिक किसी एक पर्टिकुलर ऑथर ने लिखा हुआ है, तो उसकी डिटेल अगर आप दिखाना चाहते हो यहाँ पर लास्ट में कहीं पर, तो आप यहाँ पर सिटेशन का यूज़ करोगे। या ये वाला टॉपिक किसी और ने लिखा है, ये वाला किसी और ने लिखा है, तो कैसे वन बाय वन देख लो। पहले तो आपको सिटेशन ऐड करनी पड़ेगी अपने कंप्यूटर के अंदर। कैसे, आप यहाँ पर इंसर्ट कैप्शन में जाओगे, कैप्शन में जाने के बाद यहाँ पर आपको ऐड का एक ऑप्शन आएगा, तो ऐड पे आपने क्लिक कर देना है। तो जैसे आप ऐड पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपके पास सोर्स आ जाएंगे कि आप किस सोर्स के अकॉर्डिंग सिटेशन ऐड करना चाहते हो। सिटेशन क्या होता है, एक ऑथर की डिटेल होती है या बुक्स की डिटेल होती है कि वो किसने लिखी है, कहाँ पर लिखी गई है, पब्लिशर कौन है, अभी आपको पता लग जाएगा। सपोज करो हम बुक लिख रहे हैं, ठीक है, ऑथर का नाम क्या है, मान लेते हैं रवि कुमार। रवि कुमार जो है ऑथर का नाम है। टाइटल क्या है बुक का, मान लेते हैं कंप्यूटर है हमारी बुक का टाइटल। ईयर कौन सा है, 2019, 2018, 2020, जो आपने देना आप दे सकते हो। सिटी कौन सी है आपकी, हमारी सिटी करनाल है तो आप अपनी सिटी डाल देंगे। अब पब्लिशर कौन है, यानी जो ये बुक लिख रहे हैं, इस जो बुक को पब्लिश करेगा वो कौन है। देखो पब्लिशर कौन होता है, जो आपकी बुक को पब्लिश करता है। जैसे आपका Pramod book depot, Jyoti book depot हो गया आपका, जेबीडी, एमबीडी, ये जो होते हैं आपके अलग अलग टाइप के जो हैं अरिहंत पब्लिकेशन, तो ये पब्लिशर होते हैं। तो सपोज करो हम यहाँ पर एमबीडी मान लेते हैं, एमबीडी, आप जो मर्जी मान लेना, आपका पब्लिशर कौन है आप यहाँ पर उसका नाम लिखोगे, ओके कर देना है, ठीक है। यहाँ पर ये डिटेल आ जाएगी, इसको आप काट भी सकते हो क्योंकि अभी आपने सिर्फ ऐड कर रहे हो आप, तो इसको काट दो। वैसे तो ये डिटेल आ गई है, ये डिटेल देखो एक बार आपको पहले ऐड करनी पड़ेगी सभी ऑथर की डिटेल। एक ऑथर की डिटेल हम और ऐड कर लेते हैं, रीना देवी मान लेते हैं, रीना देवी हमारे यहाँ पर, तो वो क्या लिख रही है, बुक का कोई भाग लिख रही है, सेक्शन, आर्टिकल, रिपोर्ट, जो भी आपका आ, कुछ फिल्म, आर्टिकल, इंटरव्यू, कुछ भी लिखना है तो आप वहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। मान लो बुक का सेक्शन लिख रही है, ठीक है, तो यहाँ पर टाइटल क्या है, हार्डवेयर, हार्डवेयर, और ऑथर, कॉर्पोरेट ऑथर भी मान लेते हैं इसी को है, या ऑथर आप दिखाना चाहते हो तो इसको भी आप ऑथर दिखा सकते हो। अच्छा, बुक ऑथर यदि यही है तो आप यही नाम डालोगे, यदि कोई और है तो आप और नाम डाल सकते हो। फिलहाल हम रीना ही लिख देते हैं। बुक का टाइटल क्या है, देखो टाइटल जो आप लिख रहे हो ये वो है। बुक का टाइटल क्या है, कंप्यूटर मान लेते हैं, कंप्यूटर, ईयर 2019, पेज आप मतलब कितने पेज लिखोगे, यानी वो आप यहाँ पर दिखाओगे, 10 पेज लिखोगे, 12 पेज लिखोगे, कितने लिखने हैं आपने यहाँ पर। सिटी जो है आप अपनी दिखा दोगे कि आपके क्या सिटी है। पब्लिशर जो भी है वो वहाँ पर दिखा दोगे, जे बी डी लिख देते हैं अब हम, ओके। तो ये हो गया हमारा। अगर आपने और सिटेशन ऐड करनी है तो पहले यहाँ पर ऐड पे आओगे और आप ऐड कर दोगे। अब चलो ठीक है, ऐड तो कर लिया, अब इसका यूज क्या है। यूज ये है कि ये वाला जो मैं अभी आपको बता रहा था कि ये वाला पैरा या ये वाले बुक्स या ये वाला टॉपिक जो है किसी एक स्पेशल ऑथर ने लिखा है, आप उसका नाम यहाँ पर लास्ट में कहीं पर भी दिखाना चाहते हो ताकि ये मेंशन हो जाए कि ये वाला टॉपिक जो है इस ऑथर ने लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पर, या ये इसकी डिटेल है, तो आपने यहाँ पर कर्सर रखना है, कहीं पर भी आपने इसको इंसर्ट करना है। तो आपने सिंपल यहाँ पर इंसर्ट कैप्शन पे क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा रीना और रवि। तो मान लेते हैं ये रीना या रवि ने लिखा है, तो आप रवि पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर कुमार आ जाएगा। ठीक है, अब आप सोच रहे हो कि रवि क्यों नहीं आएगा, वो भी आएगा, अभी वेट करो, ये आपका मैनेज में जाके हो जाता है। अब मान लेते हैं ये वाला टॉपिक जो है रीना ने लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पर आप सिटेशन पे क्लिक करोगे और रीना पे क्लिक कर दोगे तो ये रीना का आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अब आप सोच रहे हो कि देवी आ रहा है, ये हो जाएगा आपका। ठीक है, मान लेते हैं ये वाला टॉपिक लिखा हुआ है रवि ने और ये वाला टॉपिक लिखा हुआ है रीना ने। अब ये तो ले लिया आपने। अब लेने के बाद होता क्या है, अब आप यहाँ पर आ, इसका स्टाइल सॉरी जो इसका स्टाइल आ रहा है, यहाँ पर कुमार आ रहा है, या आप सोच रहे हो रवि आया कुछ ऐसा ही, तो यहाँ पर आप या तो इसको सॉरी एडिट भी कर सकते हो, लेकिन पहले आप यहाँ पर इसका स्टाइल देख लो। तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ना अलग अलग ऑप्शन मिलेंगे इसके, तो आप देख लेना कि कौन से ऑप्शन में आपका फुल डिटेल आ। देखो यहाँ पर वन आ गया, अब आपका कुमार आ रहा है, अब खाली कुमार आ रहा है, यहाँ पर कुमार 2019 आ रहा है। तो आप देख लेना कि क्या शायद सरनेम दिखाता है ये पहले, ठीक है। तो आपके यहाँ पर आप अलग अलग स्टाइल आते हैं, जो भी आपको इतने स्पेशल स्टाइल भी नहीं है, बस कोमा हट जाएगा, कोमा लग जाएगा, बस ये चीज़ होएगी आपकी। तो ये था आपका यहाँ पर स्टाइल। इससे पहले मैनेज है। मैनेज में क्या होता है, यदि आपको यहाँ पर जो सिटेशन दिए गई हैं इनमें से कोई सिटेशन डिलीट करनी पड़ जाती है, ऐड तो आप यहाँ से कर सकते हो। यदि आप यहाँ पर जो भी आपने सिटेशन इंसर्ट कर रखी है और मान लो ऑथर आपकी अब कंपनी में काम नहीं करता या इस बुक में अब काम नहीं कर रहा, तो आपको यहाँ से हटाना है, तो यहाँ पर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है कि आप यहाँ से हटा सकते हो। उसके लिए आपको मैनेज में जाना पड़ेगा। मैनेज में आप जब जाओगे तो यहाँ पर आपको सिटेशन की डिटेल मिल जाएगी। अब यहाँ पर दो ऑप्शन है, ये है मास्टर लिस्ट, यहाँ पर एक करंट लिस्ट। मास्टर लिस्ट वो होती है जो आपकी हाइड रहती है, जो आपको नहीं दिखाई देती। करंट लिस्ट वो होती है जो आपकी दिखाई दे रही होती है। अब आपको जो ये डिटेल है रवि की या रीना की, ये मास्टर जो करंट लिस्ट में से डिलीट करनी है, मास्टर में से नहीं डिलीट करनी है। तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करोगे और सॉरी पहले तो आपको वहाँ से पीछे से डिलीट करना पड़ेगा उसको। कहाँ से, आपकी जो जहाँ जहाँ आपने ये रवि और ये समथिंग इंसर्ट किए हुए हैं, ये आपको हटाने पड़ेंगे, तब जाके आप इनको डिलीट कर पाओगे। चलो पहले हम हटा देते हैं, मैं अंडू कर देता हूँ तो ये हट ही जाएंगे अंडू से। अब कहाँ कहाँ दिए होंगे मुझे खुद ही नहीं पता।
आई थिंक हट गए हैं। अब हट तो गए हैं, ये बुक आपके यहाँ से तो हट गए हैं, बुक से तो आपने हटा दिया, अंडू करके या जैसे भी कट करके आपने हटा दिया, लेकिन यहाँ लिस्ट में अभी भी शो हो रहे हैं। अब यहाँ इस लिस्ट से हटाने हैं आपने, तो मैनेज में जाएंगे तो यहाँ पर जिस भी टॉपिक को आपने हटाना उसको सिलेक्ट करना है, डिलीट और डिलीट। यहाँ से देखो करंट लिस्ट खाली होगी, इसको क्लोज करो। अब यहाँ पर हम क्लिक करके देखते हैं क्या यहाँ पर है, नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पर अपनी सिटेशन को मैनेज कर सकते हो, लेकिन इन फ्यूचर यदि वो ऑथर आपके कंपनी में वापस आ जाता है या उसका नाम आपको वापस से दिखाना पड़ जाता है यहाँ पर, तो इसके लिए क्या करेंगे, मैनेज में जाएंगे वापस से, और यहाँ पर आपकी मास्टर में ऑलरेडी पहले से ही रहते हैं। हाँ, लेकिन यदि आपने यहाँ से भी डिलीट कर दिया, देखो जैसे मैंने अभी रवि कुमार को सेलेक्ट कर दिया और डिलीट कर देता हूँ, मास्टर से अगर एक बार डिलीट हो गया तो आप वापस नहीं ले, ले सकते, आपको दोबारा से क्रिएट करना पड़ेगा उसको। तो यहाँ पर आप कॉपी क्लिक कर दो इसकी, यहाँ पर इस पर कॉपी पे क्लिक कर दो, ठीक है। कॉपी एक ही बार होगी, दो दो बार नहीं होगी, ठीक है। और क्लोज पे क्लिक करो तो यहाँ पर आपकी सिटेशन आ चुकी होगी। तो आपकी सिटेशन आ गई। अब जो भी पैरा जिसने लिखा होगा, जो भी बुक जिसने लिखी होगी, उसके अकॉर्डिंग आप सर्च कर दोगे और सॉरी इंसर्ट कर दोगे। उसके बाद क्या हमारे पास बिब्लियोग्राफी। अब ये बिब्लियोग्राफी क्या होता है? बिब्लियोग्राफी ये होती है आपकी इस कंपनी में, आपके इस कंप्यूटर में कितने ऑथर की डिटेल है और कौन सा ऑथर क्या लिख रहा है, कौन से ऑथर ने क्या लिखा है, उसकी डिटेल आप देखना चाहते हो। यानी कौन सी कंपनी में काम कर रहा है, कौन सी पब्लिशर है, या क्या टॉपिक लिख रहा है, कब लिखना स्टार्ट किया था, कौन सी सिटी में, जो जो हमने डिटेल दी थी वो यहाँ पर तो शो नहीं हो रही, लेकिन जब हम बिब्लियोग्राफी पे क्लिक करेंगे तो हम अपने ऑथर की पूरी डिटेल यहाँ पर शो कर सकते हैं। कैसे? आपने कर्सर पे कर्सर कहीं भी क्लिक करना है और बिब्लियोग्राफी पे जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपके पास दो तीन ऑप्शन आएंगे, जिस भी ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे उसी ऑप्शन में पूरी डिटेल आ जाएगी। डिफरेंस क्या रहेगा, यहाँ पर बिब्लियोग्राफी लिखा होगा, यहाँ पर रेफरेंस लिखा होगा, यहाँ पर आपका वर्क सिटी लिखा होगा, ठीक है। तो आपने किसी पे भी क्लिक कर देना। सपोज कर हमने बिब्लियोग्राफी पे क्लिक कर दिया, तो बिब्लियोग्राफी पे आपने क्लिक किया तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, जो आपकी देखो यहाँ पर देवी दिखाई दे रहा है, यानी रीना है ये, और ये हार्डवेयर लिख रही है जो कि 2019 में लिखना स्टार्ट किया था। कंप्यूटर जो है इसका टॉपिक है और पेज 12 है, और यहाँ पर करनाल जेबीडी जो है इसका पब्लिशर है, यानी आपकी पूरी डिटेल यहाँ पर शो होने लग जाती है जो आपने सिटेशन क्रिएट करते टाइम इंसर्ट की थी। खाली सिटेशन यहाँ पर जब आप इंसर्ट करते हो तो वो वाली डिटेल नहीं शो होती, यहाँ पर सिर्फ नाम, हार्डवेयर कुछ इतना ही शो हो रहा है, इससे ज़्यादा नहीं शो हो रहा। यहाँ पर आपको पूरी डिटेल शो होने लग जाएगी यदि आप बिब्लियोग्राफी पे क्लिक करते हो। तो ये था आपका सिटेशन एंड बिब्लियोग्राफी। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम कैप्शन की तरफ। अभी कैप्शन क्या होता है? कैप्शन ये होता है, ये भी आपका बुक्स के रिगार्डिंग है, सारे ऑप्शन जो है आपके बुक्स या टॉपिक के रिगार्डिंग है। अब आपने चलो बुक लिख ली और टॉपिक भी बड़े अच्छे अच्छे लिख लिए। अब आप ये सोच रहे हो कि आ, मैं यहाँ पर उस चीज़ को आ, फिगर में एक्सप्लेन करूँ, ठीक है। कोई भी आपने टॉपिक लिखा उसको आपने फिगर में एक्सप्लेन भी कर रखा है, लेकिन अब इस सिटेशन का क्या मतलब है, फिगर से क्या लेना देना है? फिगर से ये लेना देना है, यदि आपसे कल को कोई पूछता है कि आपकी जो ये बुक्स लिखी है आपने 10-20 पेज की, इसके अंदर कितने फिगर हैं, कौन-कौन से पेज पे हैं और वो क्या-क्या नाम से हैं, क्या-क्या उसका टॉपिक है, तो ये आपको भी थोड़ा, थोड़ा कंफ्यूजिंग रह जाएगी यहाँ पर कि पहला फिगर किस पेज पे है, दूसरा फिगर किस पेज पे है, वो क्या टॉपिक है क्या नहीं है। तो यदि आपको इस प्रकार की कंफ्यूजिंग आ रही है तो आप यहाँ पर कैप्शन का यूज़ करके उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर सकते हो। कैसे? सबसे पहले तो आप अपनी टॉपिक जो आपने बना रखा है उसके अंदर अपने दिए गए टॉपिक के अकॉर्डिंग फिगर इंसर्ट करोगे, ड्राइंग इंसर्ट करोगे या पिक्चर इंसर्ट करोगे, ठीक है। फिलहाल हम डेमो के लिए कुछ भी इंसर्ट कर देते हैं। एक फिगर ये हो गया हमारा, एक फिगर यहाँ कर लेते हैं। फिगर आप चाहे जितने मर्जी इंसर्ट करो, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप फिगर कहाँ दिखा रहे हो, ये आपके नोट्स के ऊपर डिपेंड है कि उसमें किस टॉपिक के अकॉर्डिंग फिगर दिखाना आपने और कितने दिखाने हैं, ठीक है। हम सिर्फ डेमो के लिए यहाँ पर वैसे ही इंसर्ट करके दिखा रहे हैं आपको। तो ये हमने फिगर इंसर्ट कर ली। तो अब फिगर इंसर्ट करने के बाद क्या करना है? फिगर इंसर्ट करने के बाद आपने इनको नाम देना है, हर एक फिगर को अपना अलग-अलग नाम होना चाहिए इनका। उसके लिए क्या करोगे आप, तो आपने फिगर को सिलेक्ट करना है। फिगर को सिलेक्ट करने के बाद आपने जाना है रेफरेंस में। रेफरेंस में जाने के बाद यहाँ पर कैप्शन में, कैप्शन में जाने के बाद यहाँ पर है इंसर्ट कैप्शन। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर फिगर नंबर वैसे लिखा रहा है, यदि आपने इसको काटना काट भी सकते हो, और यदि आपने यहाँ पर कोई नाम देना वो आप दे सकते हो। मान लो कंप्यूटर, डेमो के लिए कुछ भी लिख सकते हो। और यहाँ पर अब आपने लेबल क्या दिखाना है, इसका फिगर दिखाना है, इक्वेशन दिखानी है, टेबल दिखानी है। मान लो ये तो फिगर है तो फिगर आप रखोगे। पोजीशन अगर आपने चेंज करनी है तो आप कर सकते हो, फिलहाल आपने कुछ नहीं करना है, ओके करो, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये इसके नीचे नाम आ जाएगा फिगर कम वन कंप्यूटर, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं हम, हम सेम वही प्रोसीजर यहाँ पर करना है। तो इसको आपने हार्डवेयर दे दो, ओके। तो इसका ये आ गया। ऐसे आपने वन बाय वन हर एक को यहाँ पर आ, नाम दे देने हैं, ठीक है। ये क्या है, सॉफ्टवेयर है। आपने फिगर के नाम देने हैं वन बाय वन। ये क्या है हमारा नोटबुक, लैपटॉप, जो भी आपने मानना है, ओके। और भी है अभी, और भी है, इसको कीबोर्ड दे देते हैं।
तो आपने नाम दे दिए। नाम देने के बाद अब नाम से क्या हो जाता है, एक पहचान बन जाती है आपके फिगर की कि ये वाला फिगर जो है ये इस वाले टॉपिक के अकॉर्डिंग है, यानी जो भी आपने टॉपिक यहाँ पर बनाया होगा उसके अकॉर्डिंग आप फिगर बनाओगे, उसी के अकॉर्डिंग उसका नाम दोगे, ठीक है। अब आप ये चाहते हो कि जितने भी मैंने फिगर इंसर्ट कर रखे हैं अपनी बुक के अंदर, मुझे उसके बारे में जानकारी मिल जाए कि कौन सा फिगर किस नंबर पेज पे है और मेरी बुक के अंदर टोटल कितने फिगर हैं। तो आप कर्सर कहीं भी क्लिक कर ले करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप आओगे इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर। तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे, यहाँ पर वैसे स्टाइल आप दे सकते हो कि आपने कैसा स्टाइल लगाना है अपने इंडेक्स के जो भी क्रिएट होएगा। तो आपने जो भी स्टाइल यहाँ पर सेलेक्ट करना है आप कर लेना। ये फॉर्मेट होंगे थोड़े से हल्के फुल्के, और यदि आपने नहीं भी करना है, आपको नहीं पता कि मैं क्या दूँ, तो आपने सिर्फ दोबारा फिर बता रहा हूँ, टेबल एंड कंटेंट पे क्लिक करके ओके कर देना, ठीक है, अगर आपको नहीं ज़्यादा कुछ पता। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका लिखा जाएगा फिगर वन टू थ्री फोर फाइव, यानी फाइव फिगर हैं आपकी इसके अंदर टोटल, ठीक है। और यहाँ पर आपको बता रहा है ये कि कौन सा किस पेज पर है, ठीक है। और यहाँ पर यदि आपको उस पेज पे जाना भी है तो कंट्रोल और क्लिक करोगे आप, ठीक है। कंट्रोल और क्लिक, कंट्रोल दबाना है और क्लिक दबाओगे तो आप उस वाले फिगर पे चले जाओगे, पाँच वाले फिगर पे, ठीक है। दोबारा फिर देखते हैं, हमने जाना है कंप्यूटर वाले फिगर पे, ठीक है। तो हम यहाँ पर कंप्यूटर पे क्लिक किया, कंट्रोल दबा के, तो यहाँ पर देखो हमारा कर्सर जो है कंप्यूटर पे आ गया। यानी यहाँ पर एक रेफरेंस क्रिएट हो जाता है आपके फिगर का। जैसे आपका यहाँ पर आपका, मैं थोड़ा नीचे आता हूँ, यहाँ पर आपका इंडेक्स टेबल क्रिएट हो रही थी, ये आपके डॉक्यूमेंट की क्रिएट हो रही थी। यहाँ पर भी इसी प्रकार आपकी एक इंडेक्स टेबल क्रिएट होती है, लेकिन ये फिगर की होती है। लेकिन यहाँ पर आप उस फिगर पे जाना चाहते हो तो डायरेक्टली जा भी सकते हो कंट्रोल प्लस क्लिक करके। तो ये था हमारा सॉरी कैप्शन। इसके बाद है अपडेट टेबल। अपडेट टेबल में क्या हो जाता है, यदि आप किसी फिगर का नाम बदल देते हो, ठीक है, आपने किसी फिगर का नाम बदल दिया, जैसे हम इसको ही बदल देते हैं, हम इसको लैपटॉप कर देते हैं जो पहले था, तो लैपटॉप हमने रख दिया इसका नाम। और लेकिन यहाँ पर जब हम आ रहे हैं अपनी फिगर के अंदर, टेबल के अंदर, तो यहाँ तो अभी भी नोटबुक है। तो इसके लिए आपने करना क्या है, अपडेट टेबल पे आपने क्लिक करना है और ओके कर देना है। Entire table, sorry entire table पे क्लिक करना है, एंटायर टेबल पे क्लिक करके ओके कर देना है। तो यहाँ पर आपका लैपटॉप हो जाएगा, या जो भी आपने चेंज किया होगा वो यहाँ पर बड़े आराम से हो जाएगा। तो हो भी गया हमारा। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास Cross-reference. वैसे तो मैं आपको यहाँ पर होम जब आया था हमारा, सॉरी इंसर्ट, तब मैंने बता दिया था Cross-reference, लेकिन फिर एक बार और बता देते हैं Cross-reference होता क्या है। Cross-reference देखो, आप अपने डॉक्यूमेंट को क्रॉस चेकिंग करना चाहते हो कि कितने फिगर हैं, कितने, ये तो हो गया आपका, अब कितने टॉपिक हैं वो भी आपका हो गया, लेकिन आप उस टॉपिक पे डायरेक्टली जाना चाहते हो, आप उस टेबल पे डायरेक्टली जाना चाहते हो, आप उस फिगर पे डायरेक्टली जाना चाहते हो, आप तो जा सकते हो। कैसे? इसके लिए हम एक अलग पेज लेते हैं। तो यहाँ पर अब आप Cross-reference देखो, ये भी आपका तभी चलेगा Cross-reference जब आपने पर्टिकुलरली अपने जो भी डॉक्यूमेंट है उसको हेडिंग दे रखी है। जैसे यहाँ पर मैंने पहले नहीं बताया था, आप नो जो भी आपने नोटबुक, सॉरी क्या था, sorry and note, foot note जो भी दे रखा है, ये सारे आपने दे, दे रखे होने चाहिए पहले से। यदि आपने नहीं दे रखा होगा तो आपका Cross-reference जो है नहीं चल पाएगा प्रॉपर। तो जैसे मैंने अभी लास्ट में जो जो वर्क किया वो सारा वर्क आपके डॉक्यूमेंट में होना चाहिए। सबसे पहले तो हेडिंग कन्वर्ट होनी चाहिए, फिगर इंसर्ट होने चाहिए, आपके foot note and note insert होने चाहिए, तभी आपको मैं ये सारे ऑप्शन बता पाऊंगा। चलो अब देखते हैं ये चलता कैसे है। तो यहाँ पर अब आपने Cross-reference पे क्लिक करना है। Cross-reference पे क्लिक करने के बाद अब आपने शो क्या कराना है, शो कराना मैंने हेडिंग शो करानी है, ठीक है। कौन सी हेडिंग शो करानी है यहाँ पर अलग अलग है, तो मैंने कंप्यूटर जो है हेडिंग वो शो करानी है, ठीक है, ठीक है। कंप्यूटर पे तो ठीक आपने शो करानी है, लेकिन इसका दिखाना क्या आपने, आपने इसका पेज नंबर दिखाना है, हेडिंग नंबर दिखाना है, क्या दिखाना है। सपोज करो हमने यहाँ पर इसका टैक्सी दिखाना है, तो टैक्स पे क्लिक करो तो यहाँ पर सिंपल कंप्यूटर लिखा आ जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं, एंटर करो। सॉरी सॉरी ये दो बार हो गया, इसको एक बार काटना पड़ेगा, मैं दोबारा इंसर्ट कर लेता हूँ वरना कभी कोई गड़बड़ ना हो जाए। तो कंप्यूटर पे क्लिक करते हैं, ये हो गया हमारा, क्लोज करो, यहाँ पर एक बार एंटर कर लेना, यानी नेक्स्ट दिखाने के लिए आपको एंटर करना पड़ेगा। अब जैसे हार्डवेयर को दिखाना है तो यहाँ पर एंटर, ये भी एक तरह का आपका इंडेक्स क्रिएट हो रहा है, लेकिन ये आ, लिंक के आ, एक तरह से लिंक क्रिएट हो रहा है कि लिंक कैसे क्रिएट करते हैं। सॉफ्टवेयर का दिखा दिया और यहाँ पर कोई और दिखाना है नोटबुक का, वो भी दिखा दिया। अब मैंने आपको पेज नंबर नहीं इंसर्ट करके दिखाया, यदि आपने पेज नंबर भी दिखाना है, जैसे यहाँ पर मैंने कंप्यूटर का पेज नंबर भी यहाँ पर शो कराना है, तो यहाँ पर कंप्यूटर पे क्लिक करके यहाँ पर आप पेज नंबर पे क्लिक करोगे, ओके, तो यहाँ पर पेज नंबर आ जाएगा। और यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो आप दे, आ, दे लेना, बड़ा आसान है, इतना मुश्किल नहीं है ये। तो यहाँ पर क्या है हमारा हार्डवेयर, और हार्डवेयर को यहाँ पर पेज नंबर आप पे क्लिक करोगे और यहाँ पर पेज नंबर भी आ जाएगा। सॉरी ये वन ही आ रहा है, अच्छा पेज नंबर पे ही है हार्डवेयर हमारा, पे जो हार्डवेयर हमारा पेज नंबर वन पे ही है, टू पे नहीं था। तो ये तो आपका यहाँ पर मैंने इंसर्ट करके दिखाया आपको हेडिंग। अब यहाँ पर इंसर्ट करके दिखा देता हूँ आपको। देखो यहाँ पर आप डिटेल हेडिंग में कुछ लिखना चाहते हो कि my document detail, my document content या कुछ भी माई डॉक्यूमेंट इंडेक्स, आप यहाँ पर वो दिखा सकते हो, ठीक है। मैंने सिर्फ वैसे ही सिंपल लिख दिया।
लेकिन हेडिंग दोगे थोड़ा अच्छा लगे। अब आपने ठीक है हेडिंग दिखा दी। अब बुक मार्क देखने आपने कितने बुक मार्क हैं, तो बुक मार्क तो हमने नहीं लगाए, सॉरी बुक मार्क नहीं लगाए, हमने फुट नोट लगाए हैं, फुट नोट लगाए हैं, चार फुट नोट लगा रखे हैं, ठीक है। तो आपने यहाँ पर कोई सा फुट नोट इंसर्ट करना है, किसी का रेफरेंस यहाँ पर आपने देना है, तो आप उस पर क्लिक करके इंसर्ट कर दोगे तो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपने फुट नोट नंबर पर क्लिक किया था इसलिए वही आया। यदि आपने इसका पेज नंबर क्लिक करना है तो ये पेज नंबर भी आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये ग्यारह नहीं है, ये वन वन है, ठीक है। कभी आप सोच रहे हो वन वन है, तो ये आपका फुट नोट था। अभी मैं बताऊंगा इसका क्या यूज़ है, थोड़ा वेट करें। यदि आपने और कोई अपना फिगर नंबर देख लेते हैं सीधा, फिगर नंबर आपने कंप्यूटर है, कंप्यूटर का आपने यहाँ पर चलो एंटायर कैप्शन पे ही क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर कंप्यूटर आपका लिखा आएगा, फिगर नंबर वन लिखा आएगा। और यदि आपने यहाँ पर आगे कोई और दिखाना है, मान लेते हैं फिगर नंबर पाँच दिखाना है और इंसर्ट क्लोज। देखो मैं अगर सारे कराऊंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, यानी आप समझ जाना कि ऐसे हम इसको सॉरी जैसे मैंने यहाँ पर कंप्यूटर हेडिंग इंसर्ट करी आपकी, ये फुट नोट की, ये आपका फिगर की। अब इसका यूज क्या है, मतलब इंसर्ट तो कर लिया, इंसर्ट करने से क्या बेनिफिट है? इंसर्ट करने से ये बेनिफिट है कि इससे आप किसी भी ऑप्शन पे अपने डायरेक्टली जा सकते हो। कैसे? अब देखो, जैसे आपने कंप्यूटर पे जाना है, यानी कंप्यूटर जो लेसन आपने लिखा था, पहला लेसन जो लिखा था उस पर जाना है, तो जैसे आप इस पर लेके आ रहे हो कर्सर, तो यहाँ पर लिखा भी आ रहा है कंट्रोल प्लस क्लिक, ठीक है। यानी ये एक तरह से लिंक हो गया है, यानी आपके उस हेडिंग का जो आपने यहाँ पर इंसर्ट कर दिया। तो कंट्रोल दबाएंगे और यहाँ से कीबोर्ड से आपने, सॉरी माउस से आपने क्लिक दबाना है, तो आपका कर्सर जो है यहाँ पर चला जाएगा अपने आप ही। दोबारा फिर देखते हैं हम, हमने जाना है यहाँ सॉफ्टवेयर पे, तो कंट्रोल और क्लिक दबाना है तो हम सॉफ्टवेयर पे चले जाएंगे। दोबारा फिर देखते हैं, हमने जाना है फुट नोट पे, अब की बार हम फुट नोट पे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपने कंट्रोल और क्लिक दबाना है तो आप फुट नोट पे चले जाओगे। पहला आपने फुट नोट दिया था कंप्यूटर, ठीक है। अब हम फिगर पे भी जाके देख लेते हैं क्या फिगर पे भी जाता है कर्सर। तो फिगर पे जाना, हमने पाँच नंबर वाले फिगर पे जाना है, तो कंट्रोल प्लस क्लिक करेंगे तो फिगर नंबर पाँच पे चला जाएगा। तो ये था आपका Cross-reference, यानी आप अपने डॉक्यूमेंट का एक शॉर्ट लिंक क्रिएट कर लेते हो, heading, sub heading, figure number, heading number, इनका सबका एक इंडेक्स क्रिएट हो जाता है, जिससे आप डायरेक्टली वहाँ पर आ, क्लिक करके जा सकते हो, यानी एक लिंक क्रिएट हो जाता है। तो ये था आपका कैप्शन। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम अपना इंडेक्स। अब ये इंडेक्स क्या है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी इंडेक्स था और यहाँ पर भी आपको इंडेक्स टेबल का कराया हमने, सॉरी फिगर का। अब ये और आ गया इंडेक्स, इसको भी देख लेते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें देखो मार्क एंट्री, आप अपने टेक्स्ट को किसी को मार्क करना चाहते हो और कितने टेक्स्ट आपने मार्क करे हैं उनकी आपने इंडेक्स टेबल क्रिएट करनी है, तो उसके लिए ये यूज़ किया जाता है। आ, ये भी सेम टू सेम ऐसे टेबल ऑफ कंटेंट या ऐसे ही Cross-reference की तरह ही है। कैसे, तो मान लेते हैं आपने कंप्यूटर को ही, मैंने देखो यहाँ पर दो तीन ऑलरेडी लगा लिए हैं, कभी आप कंफ्यूज हो जाओ या आप कभी ये कहो कि कंप्यूटर कंप्यूटर को ही सिलेक्ट किया जा रहा है, कोई और टॉपिक क्यों नहीं सिलेक्ट किया जाए, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से जो भी आपको ठीक लगता है उसको आप मार्क कर सकते हो। तो जैसे आप मार्क पे क्लिक करोगे तो मार्क पे क्लिक करने पे यहाँ पर एक मेन एंट्री पूछेगा कि मेन एंट्री कंप्यूटर है, क्या आप उसकी सब एंट्री कुछ देना चाहते हो, आप दे सकते हो। आ, मैं अपना नाम दे देता हूँ, ठीक है, वैसे दे रहा हूँ, आप देनी हो दो, नहीं देनी हो मत दो, ठीक है, कोई इसका लेना देना नहीं है। बोल्ड इटैलिक आप अंडर अंडर सॉरी बोल्ड इटैलिक करना चाहते हो तो कर सकते हो। और मार्क पे क्लिक करो, जैसे आप मार्क पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर शो एंड हाइड ऑप्शन जो है वो आपका शो होने लग जाएगा। आप इसकी हेडेक ना लो, ये अपने आप ही नॉर्मल हो जाएगा। यदि आपको फिर भी प्रॉब्लम हो रही है तो यहाँ पर होम में जाओगे और यहाँ पर शो एंड हाइड पे क्लिक करोगे, नॉर्मल हो जाएगा। तो आपने किसको मार्क किया, यहाँ पर आपने कंप्यूटर को मार्क किया है। और अब हम कर लेते हैं किसी और को, सॉफ्टवेयर को मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर सॉफ्टवेयर को आपने यहाँ पर मार्क करना है, तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर को आपने मार्क करना है। यहाँ पर भी देखो मैं अब सब एंट्री दूंगा, आप बस ओके करो, मार्क करो। और एक को और मार्क कर लेते हैं, कीबोर्ड को, ठीक है, क्लोज, सेलेक्ट, मार्क और ओके, ठीक है। अब ये करने के बाद आप इसको होम में जाके नॉर्मल कर देना, शो एंड हाइड को, तो ये नॉर्मल दिखने लग जाएगा। अब मार्क जो आपने टेक्स्ट किया है वो उसका बेनिफिट क्या है, मतलब क्या हो जाएगा मार्क करने से। मार्क करने से ये हो जाता है, यदि आपने कोई टेक्स्ट जो मार्क कर रखा है उस पर पर्टिकुलरली जाना है कि हाँ मैंने इस टेक्स्ट को मार्क किया था और आज मैंने इसको पढ़ना है, जानना है, बताना है, तो आप उस पर डायरेक्टली जा सकते हो। कैसे जा सकते हैं, तो इसके लिए आप रेफरेंस में जाएंगे और यहाँ पर इंडेक्स आ जाएगा आपका, क्रिएट इंडेक्स। तो आपने इस पर क्लिक किया इंडेक्स पे, और यहाँ पर भी वही ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर कुछ स्टाइल है आपके पास, तो अगर आपको इनके बारे में नहीं नॉलेज है तो ओके करो। यहाँ पर ये कॉलम पूछेगा, बस थोड़ा सा कॉलम हो जाता है, सिंगल कॉलम लेन देन। पहले देख, अगर आप सिंगल कॉलम में क्लिक करते हो ओके करोगे तो आपका देखो इस प्रकार आएगा ये, ठीक है। अगर आपने डबल कॉलम पे क्लिक किया तो थोड़ा चेंज होके आएगा। अब इसमें आ, क्या यूज है इसका, यूज ये है, अब यहाँ पर आपने ये बता रहा है कि जो आपका कंप्यूटर है, ठीक है, जिसकी सब हेडिंग आपने सतपाल दी थी, ठीक है, अब यह कंफ्यूज मत होना, जो कि पेज नंबर वन पे है, यानी जो आपका जो पहला टेक्स्ट जो आपने मार्क कर रखा है उसका जो रेफरेंस है वो पेज नंबर वन पे है आपका, ठीक है। और जो कीबोर्ड है वो आपका पेज नंबर तीन पे है, और जो आपका सॉफ्टवेयर है ये पेज नंबर चार पे है, सॉरी सॉरी दो पे है, ठीक है। तो अगर आपने देखना है कि सॉफ्टवेयर क्या वाकई में दो पे, हम जाके देखते हैं कि ये गलत तो नहीं दिखा रहा है। सॉफ्टवेयर जो है पेज नंबर दो पे है, पेज नंबर दो पे है ये, पेज नंबर दो पे है, बिल्कुल सही दिखा रहा है, ठीक है। मुझे लगा कि ये कंफ्यूज करके दिखा रहा हमें, नहीं सही दिखा रहा है, ठीक है। तो ये नहीं, आपका ये सिंपल सा ही है कि जो आपने टेक्स्ट मार्क किए हैं उनका आप यहाँ पर इंडेक्स क्रिएट कर सकते हो कि मैंने कितने टेक्स्ट जो है मार्क कर रखे हैं, किस किस नाम से मार्क किए हुए थे आपने, ठीक है। यहाँ पर वो नाम भी आ जाएगा। अपडेट में वही सेम टू सेम अपडेट जो अब तक मैं आपको बताते आया हूँ। जैसे यहाँ पर आप कोई भी अपनी मार्क एंट्री को या कोई भी इंडेक्स को जब आप चेंज कर देते हैं, अपडेट पे क्लिक करोगे तो ये वाला इंडेक्स जो है वो अपडेट हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपका ये फिगर का अपडेट करके दिखाया था, ऐसे ये भी अपडेट हो जाएगा। मान लो सॉफ्टवेयर को आपने यहाँ पर हार्डवेयर कर दिया तो यहाँ पर वो हार्डवेयर दिखाएगा, ठीक है। तो ये आपके मार्क एंट्री था। नेक्स्ट है हमारे पास कैप्शन। अब कैप्शन भी क्या है, ये भी आपको मार्क करना पड़ेगा, ये भी इसमें भी कुछ कुछ ऐसा ही है। और इसमें भी आपकी टेबल एंड थर्टी जो है यानी टेबल आपकी क्रिएट होती है, यानी इंडेक्स टेबल आपकी क्रिएट होती है। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें आप कैटेगरी वाइज आप अपना डॉक्यूमेंट फाइंड कर सकते हो। जैसे कि आपने एक बुक लिखी है, उस बुक में कंप्यूटर से रिलेटेड भी हैं डॉक्यूमेंट आपके, या हेडिंग सॉरी लेसन जो है या टॉपिक है, या कोई इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड भी है, या किसी और टॉपिक से रिलेटेड भी है। यानी आपकी जो आपने जो डॉक्यूमेंट बनाया है उसके अंदर अलग अलग टॉपिक के अकॉर्डिंग आपके कैटेगरी हैं। तो आप कैटेगरी वाइज इंडेक्स क्रिएट कर सकते हो और उसको आप बड़ी आसानी से फाइंड कर सकते हो। कैसे, इसको भी जानते हैं। देखो वीडियो थोड़ा लंबी हो रही है, लेकिन यदि आप वीडियो ध्यान से देख रहे होगे तो आपको हर एक चीज़ समझ में आ रही होगी, यानी वीडियो आपको लंबी जितनी हो रही है उसको बोरियत महसूस नहीं हो रही होगी। तो यहाँ पर भी हमने अब मार्क करना पड़ेगा। क्या मार्क करेंगे, पहले मार्क करने के लिए कह रहा है, तो मार्क हम कर लेते हैं, कंप्यूटर को ही करते हैं, हर बार कंप्यूटर को करते हैं तो अभी भी कंप्यूटर को ही करेंगे। तो मार्क कर दिया। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये पूछ रहा है कि जो मार्क है आपका, इसकी कैटेगरी क्या रखनी है। ओहो रुको, पहले तो आपको यहाँ पर कैटेगरी चेंज करनी पड़ेगी। कोई बात नहीं, अगर आप यहाँ पर कैटेगरी बाद में भी नहीं नहीं पहले हमें यहाँ पर कैटेगरी चेंज करनी पड़ेगी कि कैटेगरी कौन कौन सी है। मैं एक दो इंसर्ट कर लेता हूँ। यदि आपको कैटेगरी यहाँ पर जो आपके रिकॉर्डिंग नहीं मिल रही है, मान लो कंप्यूटर जो है कंप्यूटर के अंदर आना चाहिए था, वो तो है ही नहीं इसके अंदर, तो देखो आपके अकॉर्डिंग तो सारी कैटेगरी अवेलेबल नहीं हो सकती यहाँ पर। तो यहाँ पर आप किसी भी कैटेगरी को चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पर कैटेगरी एट है, तो यहाँ पर एट क्लिक करोगे तो मार्क कर दिया, तो आपने यहाँ पर एट कैटेगरी के अकॉर्डिंग ये मार्क हो जाएगा। तो हमने मार्क नहीं करना है, इसको चेंज करना है। तो सबसे पहले आप मार्क करने से पहले अपनी कैटेगरी सेट कर लें। कैटेगरी कैसे सेट करते हैं, तो आपने कैटेगरी में जाना है। जैसे आप कैटेगरी में जाओगे तो यहाँ पर आपके सामने कैटेगरी का एक ऑप्शन खुल जाएगा जो कि एडिट कैटेगरी है। अब यहाँ पर आपने एडिट कैटेगरी एट को सिलेक्ट करना है और इसको कुछ भी लिख देना है जो भी आप देना चाहते हो। कंप्यूटर, मैंने कंप्यूटर दे दिया।
ठीक है। तो यानी एक कंप्यूटर कैटेगरी होगी हमारे पास। अब आपने और भी करनी है, ये सॉरी रिप्लेस नहीं हुई, हमने रिप्लेस करनी था इसको। कंप्यूटर, कंप्यूटर करने के बाद रिप्लेस करना है और रिप्लेस करने के बाद ओके करना है, ठीक है। आपका ये हो चुका होगा। और भी कर लेते हैं, नो को हम कर देते हैं लैपटॉप, लैपटॉप कर दिया आपने रिप्लेस, और इसको आप कुछ और कर दो, जैसे आपके पास कोई हार्डवेयर, ठीक है, ये आपके सॉरी लिखा नहीं गया, हार्डवेयर, ठीक है। देखो मैंने तीन कैटेगरी दी हैं, आप अपने अकॉर्डिंग जो भी देने हैं अपने, जैसे मैंने 2007 के ऊपर जब वीडियो बनाई थी रेफरेंस की, तो उसमें मैंने अलग अलग टॉपिक लिए थे, जैसे फ्रूट का लिया था, कोल्ड ड्रिंक्स का लिया था, आपकी कोल्ड ड्रिंक्स का अलग बन जाता है, फ्रूट का अलग बन जाता है, ठीक है। ऐसा आप यहाँ पर ले सकते हो। वही है, बस डॉक्यूमेंट मुझे टाइप करना पड़ेगा, इसलिए मैंने पहले से ही ये जो मेरा ऑलरेडी डॉक्यूमेंट बना हुआ उसको ले लिया है, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर देखो पहले आपकी कैटेगरी सेट होनी चाहिए। अब आपने किसको मार्क करना है, कंप्यूटर को मार्क करना है। कंप्यूटर की कैटेगरी क्या है, कंप्यूटर की कैटेगरी यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, कंप्यूटर की कैटेगरी जो आप कंप्यूटर मान लो या आपने जो माननी है वो मान के मार्क कर देना है इसको, ठीक है। तो इसकी हेडक ना लो, ये ठीक हो जाएगा अभी। और, और हार्डवेयर को भी हम मार्क कर लेते हैं, ठीक है। एक मिनट, हार्डवेयर को पहले हम कंप्यूटर में दे लेते हैं, वरना आप थोड़ा सा कन्फ्यूज रहोगे। यहाँ पर इसको हम कंप्यूटर मान लेते हैं, मार्क, ठीक है। अब यहाँ पर सॉफ्टवेयर भी कंप्यूटर में कर देते हैं हम, सॉफ्टवेयर को भी कंप्यूटर में यहाँ पर कंप्यूटर और मार्क, ठीक है। अब नोटबुक, ये नोटबुक को मान लेते हैं ये हार्डवेयर का टॉपिक हमारा, ठीक है। तो सॉरी, पहले सेलेक्ट करना है आपने और फिर आपने मार्क एंट्री पे क्लिक करना है, फिर आपने कैटेगरी सेट करनी है। अब इसको हम हार्डवेयर में सेट कर लेते हैं, हार्डवेयर, ओके, ठीक है। और हार्डवेयर में एक और को नहीं रहने दो, नीचे ही कर लेते हैं, कोई और है हमारे पास, कीबोर्ड हो गया, कीबोर्ड को आप हार्डवेयर में सेट नहीं, पहले क्लोज, फिर सिलेक्ट, फिर मार्क एंट्री, फिर यहाँ पर हार्डवेयर मार्क, ओके। आपके पास कोई और टॉपिक है आप वो भी ले सकते हो, ठीक है। एक कंटेंट भी ले लेते हैं हम, ठीक है, कंटेंट मार्क, ये मैं वैसे ले रहा हूँ, इसको हम लैपटॉप में कर देते हैं मार्क। अब जब आप अपनी जो भी टेक्स्ट को आपने जिस भी कैटेगरी में अप्लाई करना था सेलेक्ट करके मार्क कर लेना है। मार्क करने के बाद अब यूज़ क्या है इसका, पहले तो इसको होम में जाके नॉर्मल कर लो, हाइड एंड शो पे क्लिक करके नॉर्मल हो जाएगा। देखो इसका भी अब इंडेक्स क्रिएट होता है, ये किस लिए क्रिएट होता है या ये किस लिए जानने के लिए क्रिएट होता है वो भी आप देख लो। जिस प्रकार अब यहाँ पर आपको इंडेक्स क्रिएट करते दिखा रहा था मैं, यहाँ पर फिगर का, यहाँ पर मार्क का, यहाँ पर आपको कंटेंट का, ठीक इसी प्रकार यहाँ पर टेबल एंड अथॉरिटी का या सिचुएशन जिसको आप बोल रहे हो इसका भी एक फिगर क्रिएट होता है। <clears throat> तो यहाँ पर अब आपने मार्क किया हुआ है जो जो टेक्स्ट, सॉरी, उसकी आपने इंडेक्स क्रिएट करना है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, एक खाली जगह पे कहीं पर भी क्लिक कर देना और यहाँ पर Insert Table of authority पे क्लिक कर देना। ये भी वहीं पर वहीं ऑप्शंस हो रहे हैं, स्टाइल स्टूल देना, कुछ दो कुछ नहीं देना, यदि इनके बारे में नॉलेज है ठीक है, वरना ओके कर दो। अब ओके करने पे क्या आ रहा है, ठीक है, ओके करने पे आ रहा है कि जो कंप्यूटर आपका टॉपिक है या कंप्यूटर जो करेक्ट कैटेगरी है उसके अंदर क्या क्या टॉपिक है, उसके अंदर कंप्यूटर है, हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, जो कि इस इस पेज पे है। जो आपका लैपटॉप है उसके अंदर क्या कैटेगरी है, उसके अंदर सॉरी जो लैपटॉप की कैटेगरी है उसके अंदर क्या कंटेंट है, उसके अंदर कंटेंट ये है जो कि पेज नंबर चार पे है। और हार्डवेयर जो है, हार्डवेयर जो आपकी कैटेगरी है उसके अंदर कितने कंटेंट है और क्या क्या नाम है उनके और किस किस पेज पे है। तो यहाँ पर बता रहा है जो हार्डवेयर कैटेगरी आपने दी थी वो कीबोर्ड है उसके अंदर जो कि पेज नंबर तीन पे है, और एक नोटबुक है जो कि पेज नंबर दो पे है। यानी ये भी एक तरह से आपका एक इंडेक्स क्रिएट हो रहा है, लेकिन ये वो इंडेक्स क्रिएट होता है जो आपने कैटेगरी वाइज सेट किया गया होता है। देखो मैं आपको वापस से फिर बताने बता रहा हूँ, यदि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हो, टेबल ऑफ कंटेंट यहाँ पर वो वाला इंडेक्स क्रिएट होता है जो आपने नॉर्मल हेडिंग अपने कंटेंट को दी हुई होती है। आप अपने लेसन या इंडेक्स इंडेक्स जो होता है आपका या कंटेंट जो होता है वो आप क्रिएट करना चाहते हो अपने लेसन या टॉपिक के अकॉर्डिंग अपने डॉक्यूमेंट के अंदर, ठीक है। यहाँ पर कोई आ, आप टेबल नहीं क्रिएट कर सकते ये। और यहाँ पर आप एक टेबल क्रिएट कर रहे थे, यहाँ पर टेबल क्या क्रिएट हो रही थी, यहाँ पर वो वाली टेबल क्रिएट हो रही थी जो जो आपने अपने फिगर नंबर दे रखे हैं, कहाँ कहाँ कितने कितने फिगर हैं, जो कि आपको ये वाली टेबल आपकी क्रिएट हुई थी यहाँ से। <clears throat> फिर हमने यहाँ पर भी एक टेबल क्रिएट करी थी, इंडेक्स क्रिएट किया था, तो इसमें क्या हमें शो हुआ था यहाँ वाली पे, तो यहाँ वाली पे हमें ये वाला शो हुआ था जो जो हमने टेक्स्ट मार्क किए हुए हैं कि हमने अपनी बुक के अंदर कितने टेक्स्ट मार्क किए हैं वो किस पेज पे है, ये जानने के लिए और उसका इंडेक्स हमने ये क्रिएट किया था। और ये वाला जो आपका table and authority, table and authority में ये वाला इंडेक्स क्रिएट होता है, ये वाला भी मार्क एंट्री की तरह ही है, लेकिन इसमें आपको टेक्स्ट को मार्क करना है कैटेगरी वाइज, ठीक है। कैटेगरी वाइज आपने मार्क कर लिया, उसके बाद वो दिखा देगा कि आपकी उस कैटेगरी में कितने कंटेंट हैं, कितने टॉपिक हैं और वो किस पेज पर है।
तो आज मैंने आपको बताया reference tab के बारे में और आशा करते हैं कि हमने जो आपको समझाया है वो आपको ज़रूर समझ में आया होगा। और यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।